शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN NEWS को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। corona की पृष्ठभूमि के खिलाफ राज्य में शुरू होने वाले लॉकडाउन ने कॉलेज, विश्वविद्यालय परीक्षाओं के साथ साथ अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं को भी, सीईटी परीक्षाओं को भी स्थगित कर दिया था। परीक्षा और अगले शैक्षणिक वर्ष के बारे में छात्रों के मन में बहुत भ्रम था। आज महाराष्ट्र राज्य के उच्च और तकनीकी शिक्षा मंत्री उदय सामंत ने परीक्षा के बारे में छात्रों के मन में भ्रम को दूर किया है। फेसबुक लाइव के माध्यम से बातचीत की है और यूजीसी ने कुछ दिन पहले ही एक रिपोर्ट जारी की थी और पूरे देश में विश्वविद्यालय परीक्षा कार्यक्रम के लिए दिशा निर्देश जारी किए थे। अब महाराष्ट्र सरकार ने अपने अनुसार यह निर्णय लिया है। अंतिम कक्षा की अंतिम सत्र की परीक्षा के बिना छात्रों को अगली कक्षा में भेजने का निर्णय, ग्रेड और अंक बनाए रखने के लिए विशेष अंक दिए जाएंगे। अगले साल ग्रेडिंग में सुधार के लिए अगले साल विशेष परीक्षाएं आयोजित की जाएगी। इसके अलावा मुंबई विश्वविद्यालय और सावित्रीबाई विश्वविद्यालय में आयोजित परीक्षाओं के लिए सर्वोत्तम अंकों का चयन करने के ग्रेडिंग तय की जाएगी। तो यूजीसी के दिशा निर्देशों के अनुसार अंतिम वर्ष की परीक्षाएं होगी। महाराष्ट्र में भी सीईटी परीक्षा जुलाई में 12वीं कक्षा के परिणाम घोषित होने के बाद ही आयोजित की जाएगी। 1 से 15 जुलाई के बीच सीईटी परीक्षा और 23 से 30 जुलाई के बीच में सीईटी पीजी परीक्षा आयोजित करने का प्रयास किया जाएगा।